border gavaskar trophy का पहला test match इंडिया ने जीत तो लिया, लेकिन ऐसा क्या हुआ कि ravindra jadeja को इस मैच के लिए फाइन देना पड़ा और मोहम्मद शमी जो कि एक बॉलर हैं, उन्होंने बैटिंग में एक रिकॉर्ड बना दिया। और भी बहुत कुछ हुआ इस मैच में और बहुत सारे रिकॉर्ड भी बने। तो चलो डिटेल में जानते हैं इस मैच के बारे में। तो पहले दिन ऑस्ट्रेलिया टॉस जीतकर बैटिंग करने के लिए नागपुर ग्राउंड पर आती है, बट इंडियन स्पिनर्स के सामने उसकी एक नहीं चलती। जडेजा जो कि काफी टाइम के ब्रेक के बाद मैच खेल रहे होते हैं, वो पहली पारी में टोटल पांच विकेट ले लेते हैं। अश्विन को मिलते हैं तीन विकेट, एक शामी को और एक सिराज को। इस तरह ऑस्ट्रेलिया अपनी पहली पारी में एक सौ सतहत्तर रन ही बना पाती है। और फिर जब इंडिया की बैटिंग आई तो टीम के कैप्टन rohit sharma ने सेंचुरी लगाते हुए एक सौ बीस रन बनाए, जिससे वो cricket के तीनों फॉर्मेट में सेंचुरी लगाने वाले पहले इंडियन कैप्टन बन गए। जडेजा ने सत्तर रन बनाए, अक्षर पटेल ने चौरासी और मोहम्मद शमी ने सैंतीस। शमी ने अपनी इस पारी में टोटल तीन छक्के लगाए, जिससे टेस्ट में उनके अब टोटल पच्चीस छक्के हो गए और उन्होंने छक्के लगाने में virat kohli, केएल राहुल जैसे कई प्लेयर्स को पीछे छोड़ दिया। तो इस तरह इंडिया ने अपनी पहली पारी में टोटल चार सौ रन बनाए, लेकिन ऑस्ट्रेलिया अपनी सेकंड पारी में बस इक्यानवे रन ही बना पाई और इंडिया ने मैच एक पारी और एक सौ बत्तीस रन से जीत लिया। सेकंड इनिंग में सबसे ज्यादा फाइव विकेट्स रविचंद्रन अश्विन ने लिए। जडेजा को उनकी शानदार परफॉर्मेंस के लिए मैन ऑफ the match चुना गया, लेकिन उन्हें अपने मैच फीस का पच्चीस परसेंट फाइन देना पड़ा क्योंकि उन्होंने अपनी इंडेक्स फिंगर में सूजन होने के कारण क्रीम लगाया, बट अंपायर को नहीं बताया। हालांकि बाद में मैच रेफरी ने क्लियर कर दिया कि बॉल पर कोई क्रीम नहीं यूज हुई। आपको क्या लगता है कि आईसीसी को जडेजा पर फाइन लगाना चाहिए था या नहीं, कमेंट में बताइए।